हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल समराट एजुकेशन में दोस्तों इस वीडियो मैं आप लोग के लिए आर्गेनिक फार्में का कुछ मोस्ट इंपार्टेंड किसे लेका रहा हूं जो क्या आपके पूछे जा सकते हैं दोस्तों मैं अपना नोट से क्योंकि इस से पहले मैं अपना न्योट से रहा था अभी पीडिएफ लिगरने में दोस्तों टाइमपुणा निकल जाएगा और आज लाक्टय तो कि दिन आप लोग के तयारी करनी है तो मैं अपना नोट से लेकर आया हूँ तो चलिए देखते हैं फसल का चक्री करड फसल चक्र से यह कई भूमी पर विविन फसलों को एक व्यास्थित करम में बारी-बारी से सामिल करना है फसल चक्री कर क्या दोस्तों फसल चक्र एक ही मातपूर रणनीती है फसल में बदलाव और मिट्टी के पोसक ततों के अस्तर पर रख रखाव के प्रतिकिरिया भी हरबतवार प्रबंदन के लिए मातपूर भूमिकानी बाती है दोस्तों इसका में एडिंग है खर आरगेनी खेती खरबतवार का नियंतरण उसके अंदर फसल का चकरी गड़ पारा आडिंग है दूसरा आडिंग है सुरच्छा फसले तियेजी से विकास और फसल द्वारा धनी जमीन को डखने के लिए खरबतवार का दमन होता है तियेजी से विकास और फसल हानी जमीन को डखने से खरबतवार का दमन होता है इसके लाव मिट्टी की सता पर फसल के अवसेस्तों को डखने से मिट्टी को च्छायांकित और ठंड़ा करके खरबतवारों को दबा दिया जाता है दोस्तों यह सुरच्छा फसले दूसरी एडिंग थी, तीसरी एडिंग है जुताई प्रडाली जुताई प्रडाली मिट्टी की बीच बैंक की गति सीलता और खर्पतवार की बीजो को दफनाने की गहराई बदल देता है इससे लगवग 25% सीड़ बैंक मिना जुताई वाले खेतों में उपरी 5 सेंटिमिटर मिट्टी में केंदरित होता है जुताई प्रडाली मिट्टी की बीच बैंक की गति सीलता और खत्बार के बीजो को दफनाने की गहराई बदल देता है इसके लगवग 75% सीड़ बैंक जुताई करने वाले प्रडाली मिट्टी में केंदरित होते हैं इसके आदागे देख अंतर फसल अंतर फसल में मुख्य फसल की पंक्तियों की बीच इसमूदी फसल उगाई जाती है जो अंतर फसलों के खरपतवारों को दबाने में सच्छम होती है अंतर फसल दोस्तों क्या आता है तो एक मिल्दा किक्सी नमूने की रसानिक जाच है। क्रिसि में मिड़ा परिच्छड या भूमी की जाच एक मृधा किसी नमूनी की रसानिक जाच है जिससे भूमी में उपलफध पोशख ततो की मातरा के बारे में जानकारी मिलती है इस परिच्छड एवं उद्यष्य की उरवर्ड़ता मापना तथा या पता करना होता है कि मृदा में लवणता चारिता तथा अमलीता की समस्या की पहचान के आर्धार पर भूमी सुधार कोकी मात्रा वप्रकार की सिफारिश कर भूमी को फिर से क्रिस्योग बनाने के लिए योगदान करना होता है अगला फलो के पाग लगाने के लिए भूमी कूप युक्तता का पता लगाना होता है मृदा परिछड के लिए सबसे पहले मृदा का नमोना लिया जाता है तथाया नमोना ठीक ढग से लिया गया है और वो मृदा की सही प्रतिनी दित्तों न कर रहा है तो हलकी ही मृदा परिछड में कितनी सावधानिया क्या हो ना बर्तिया ही इसलिए हमें मृदा का नमुना सावधानी से लेना चाहिए मादला दोस्तों काने काया है कि मृदा को हमें जब जांच करने के लिए परिछड करने के लिए ले जाए जाए उसे बहुत सावधाने से लेना चाहिए आगे चलते हैं हरित क्रांती भारत में हरित क्रांती के शुरुवाद भारत में हरित क्रांती के शुरुवाद सन 1966-1967 से हुई है हरित क्रांती प्रारम करने का स्रेय नूबिल पुर्यसकार विजेता डाक्टर स्वारी प्रोफेसर नार्मन बॉरलाक को जाता है भारत में हरित करांती के पिताड़ा M.S. स्वामी नाथन डाक्टर M.S. स्वामी नाथन को भारत में हरित करांती का पिता का जाता है हरित करांती के परड़ाम स्वरूप खाध्यान गियों और चावल के उत्पादन में भारी प्रिद्धी हुई जिसकी सुरुवात बीसमी सताबदी के मध्य विक्षित छेत्रों से नए उच उपच देने वाली किसमों की बीजों को प्रियों के कारण हुई अब अगला एडिंग है हरित करांती का उद्धेश क्या है दोस्तों यह में पूछ सकता है कि हरित करांती के भादर कोने तो भादर दोस्तों है नार्मन इपार लागा पूछेगा इंडिया में कोने तो यमे स्वामी नाथन पूछ देगा कि हरित करांती में किस पसर कोई सबस के लिए रोजगार के लिए वैज्यानिक अध्यन के लिए क्रीशी करण के लिए दोस्तों हरितकरांती का बहुत ही उद्धिस्या है हरितकरांती में सामिल महत्पूर फसलें मुख्य फसल दोस्तों गिया हूँ चावल जुआर बाजरा और मक्का जो कि भी मैंने आप वह बताया और गहर खादानों फसलों में को नई रड़ नीती के दायरे में दायरेक बारी रखा गया है जो गहर खातान फसल है उनको नई रड़्यूनीत के दायरे से बाहर रखा गया है गियों कई बरसों तक हरित क्रांति का मुख्य आधार रहा है इसका दोस्तों आगे चलते हैं जावी के खिटी का उद्देश से है तो जावी के दो जैव खिटी के दो लिखेती के समे़ी दर THIS यह थिकुल बनाना प्लिख सकते इं दोनों बाच्छे तक सकते लिए एसे मानग तक ट्यार करने की जरूरत है जिसका अनुसरण हो मतलब दोस्तों काने का इन दोनों पदती तक पोचने के लिए ऐसे मानक त्यार करने क्या हो सकता है जिसका अनुसरण हो मतलब जिसका पालन क्या जैसा कि आप जानते हैं कि भारती क्रीशी में सुद्जेविक खेती को अपना कर रासानी कुर पर प्रबंधन और जैविक नियंत्रोड वीडियों को ससक्त करने की आव सकता है ताक कि रसाने की रसाइनों की जरूरतों में कमी हो सके तो उम्मित करते हैं आप लोग समझ में आ रहा होगा इसका पीट आप लोग ले लिजेगा जरूर जैविक खेति का सिधान्थ है जैविक खेति का सिधान्थ है जैविक खेति की सफलता तीन के तीन मादार बूद सिधान्थ है दोस्तों आत्म निर्भरता पहला अंत निर्भरता आत्म निर्भरता ने दोस्तों अंत निर्भरता यह सबसे मौतपूर सिधान्थ है इसमें दोस उधारण के लिए मिरीडा में अधिक नाइटरोजन के होने के होने से खर्पतवर के विद्धी तेजी से होगी इस समस्यक To an física को दूर करने के लिए किसान फसल उगाने का प्रयाज करेगा जो म correlate से नाइटरोजय के अधी क मात्रा को और सोसित कर लेगा और इस प्रकार से मिर्दा में पुसक ततों के भी संतुलन बना रहेगा दोस्तों अगला विवी दिता जैवी खेती का दूसरा सी दंद विवी दिता है जैवी खेती पुसक ततों में संतुलन बनाया रखने के लिए आवस के लिए किया आता है फसलो पसुपा पूरा चक्रड से प्रियोक करना पूरा से प्रयोक करना इसने प्रयोगों की आऊसी प्रॉण प्रयोग में आ जाने काड़ खेतों के पूसर तत्तों को बना रखने में साइक होते हैं जोस्तों जो पूर्ण शक्रड होता है इसे पूर्ण प्रयोग में आ केच्वों के प्रयोग से बनाई जाती है वर्मी कंपोस्ट उत्पादन के लिए केच्वों को 20 प्रेकार के गड़े से में तयार किया जाता है तथा इन केच्वों के माद्यम से अनुपयोगी जैविक वानस्पतिक जिवानसुख को अलप अवधी में मुल्यांकन जैविक खाद का निर्माड करके इसके प्रयोग मिरिदा के स्वस्त में सुधार होता है या एक मिरिदा की रुवर्ता सक्ती बढ़ाती है इस प्रेकार कि केच्वों के माद्यम से जैविक खाद बना जाती है उसे वर्मी कंपो निकलती है उसे एक 30 रूप में वर्मी कंपोस्ट करते हैं एकदम आसान तरीका दोस्तों तो उम्मित करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्स्राइब कीजिए और आगे भी आप लोगो प्लांट पर स्राजिक तयारी कराए जाएगी यार से ही तो आप लोग चैनल को सब्स्राइब जरूर के लिजिएगा जय हिंद